नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का जीके स्टोर यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में आगे आप जानकारी देख सकते हैं कि राजस्थान में आने वाले समय में राजस्थान में कंप्यूटर शिक्षकों की भर्ती की जाएगी। पूरे प्रूफ के साथ आगे वीडियो में आपको जानकारी दी जाएगी। और इस वीडियो में खास बात यह है, हाईकोर्ट ने, राजस्थान हाईकोर्ट ने आदेश दिया है कि कंप्यूटर शिक्षकों के रिक्त पदों को भरा जाए और शिक्षा विभाग से यहाँ पर जवाब भी मांगा है। तो पूरी जानकारी न्यूज़ पर चलते हैं ताकि सारी जानकारी आपको क्लियर होगी कि मामला क्या है। तो यहाँ आप देख सकते हैं, नौवीं व दसवीं में कंप्यूटर शिक्षा जरूरी तो फिर नियमित शिक्षक क्यों नहीं। तो ये पूरी न्यूज़ आप देख सकते हैं, खबरें हाई कोर्ट से, और इसमें जानकारी दी गई है कि किस प्रकार से कितने पद राजस्थान में कंप्यूटर शिक्षकों के रिक्त हैं और यहाँ पर हाई कोर्ट ने क्या आदेश दिया है उस पर भी हम बात करेंगे। तो न्यूज़ पर चलते हैं, सारी बातों पर हम बात करेंगे। तो यहाँ देखिए, नौवीं दसवीं में कंप्यूटर शिक्षा जरूरी तो फिर नियमित शिक्षक क्यों नहीं। और काफ़ी समय से विद्यार्थी भी ये मांग उठा रहे हैं कि कंप्यूटर टीचर्स की वैकेंसी निकाली जाए, इन पदों को भरा जाए। अब आगे आप न्यूज़ में देखिए, सारी बातें इसमें दी गई है। हाई कोर्ट ने प्रदेश के सरकारी स्कूलों में नौवीं व दसवीं कक्षा में कंप्यूटर शिक्षा अनिवार्य होने के बाद भी नियमित कंप्यूटर शिक्षक नहीं होने पर शिक्षा सचिव माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के सचिव से चार सप्ताह में जवाब मांगा है। तो यहाँ आप देख सकते हैं, हाई कोर्ट ने यहाँ पर शिक्षा सचिव व माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के सचिव से चार सप्ताह में यहाँ पर जवाब मांगा है। आगे आप देखिए, सीजेएस रविंद्र भट्ट व जस्टिस बीएल शर्मा की खंडपीठ ने यह अंतरिम निर्देश बुधवार को डॉक्टर चेतना यादव की जनहित याचिका पर दिया। अधिवक्ता टीएन शर्मा ने बताया कि प्रदेश में चौदह हज़ार सरकारी स्कूल हैं, इनमें हज़ारों बच्चे पढ़ते हैं और इनमें से सात हज़ार स्कूलों में करोड़ों रुपए खर्च कर कंप्यूटर लैब बनाए गए हैं, लेकिन उनमें नियमित कंप्यूटर शिक्षक ही नहीं है। इनके अलावा नौ सौ पाँच सरकारी स्कूलों में बारह वेकेशनल कोर्स चलाए जा रहे हैं, जिनमें आईटी, सिक्योरिटी, एग्रीकल्चर व रिटेल मार्केटिंग शामिल है। इन कोर्स में पढ़ाने के लिए एक हज़ार आठ सौ दस संविदा कर्मी शिक्षक लगे हुए हैं। और यहाँ आप देखिए, एक हज़ार आठ सौ दस संविदा कर्मी शिक्षक लगे हुए हैं, उनमें आठ सौ दस ही कंप्यूटर साइंस के शिक्षक हैं। याचिका में कहा कि हर स्कूल में स्टूडेंट के कंप्यूटर के नंबर बोर्ड को भेज भेजे जाते हैं, लेकिन कंप्यूटर कोर्स के लिए प्रशिक्षित व नियमित शिक्षक ही नहीं है। ऐसे में बिना प्रशिक्षित व नियमित कंप्यूटर शिक्षक पढ़ाई कैसे करवाई जा रही है। याचिका में कहा कि स्कूलों में कंप्यूटर शिक्षा पढ़ाए जाने के लिए नियमित शिक्षक लगाए जाए और कंप्यूटर लैब्स में मौजूदा उपकरणों को ही काम में लिया जाए, अनावश्यक संसाधनों को नहीं खरीदा खरीदा जाए। अदालत ने राज्य सरकार व माध्यमिक शिक्षा बोर्ड से जवाब मांगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं अदालत ने यहाँ पर माध्यमिक शिक्षा बोर्ड से अब जवाब मांगा है कि कंप्यूटर के शिक्षक न, नियमित शिक्षक क्यों नहीं है। और यहाँ आप देखिए कितने शिक्षक हैं, लगभग 1810 संविदा पर लगे हुए हैं, 1810 संविदा कर्मी, जिनमें से केवल 810 कंप्यूटर शिक्षक हैं, वो भी संविदा पे हैं, नियमित नहीं है। तो यहाँ पर भी एक राजस्थान सरकार को कंप्यूटर टीचर की एक वैकेंसी निकालने की भी यहाँ पर आवश्यकता है। और ये अपडेट आप देख सकते हैं, कल ही का भी अपडेट है, ये जयपुर की ये न्यूज़ है। और नौवीं दसवीं में कंप्यूटर शिक्षा के लिए नियमित शिक्षक नहीं है। तो यहाँ पर आप सभी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, जिससे हम इस आवाज़ को उठा सकें और राजस्थान में आने वाले समय में कंप्यूटर शिक्षकों की भी भर्ती की जाए। और इसी के साथ कल हमने एक वीडियो अपलोड किया था जिसमें कौन-कौन सी वैकेंसीज आने वाली है राजस्थान में लोकसभा चुनाव के बाद, उसको लेकर भी कल हमने ये वीडियो अपलोड किया था, आपने देखा होगा, जिसमें पटवारी, ग्राम सेवक, राजस्थान पुलिस के 11,000 पद हैं। तो इन भर्तियों के बारे में कल हमने जानकारी दी थी। इस वीडियो को भी आप देख सकते हैं, इसका लिंक भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। और इसी के साथ ये कंप्यूटर शिक्षक से संबंधित भी ये न्यूज़ आई है और यहाँ पर हाई कोर्ट ने जवाब मांगा है। अब जैसे ही कोई नया अपडेट आएगा आगे इसके बारे में सूचना आपको दी जाएगी। धन्यवाद।